आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ पहुत ही प्यारे से डियाइवाई इसके लिए मैं यूज करने वाली हूँ काड़बोर रोल और आप मुझे इंस्टेग्राम और फेस्बूक पर भी फॉलो कर सकते हैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है और नाव लेट्स तो मेरे पास यह काड़बोर रोल काफी दिनों से है इसके पहले भी मैंने आपके साथ ना पहुत ही प्यारा सा डियाइवाई शेयर किया था इस काड़बोर रोल को यूज करके और यह कुछ मिरर्स तो हम यहाँ पर यूज करने वाले है मिरर मोजाइक आर्ट और इसके हम बहुत ही प्यारा सा डियावा बनाने वाले है अपनी वॉल के लिए तो सबसे पहले मैं इसे कट करने वाली हूं and recently मैंने शायद इसके पहले ही आपके साथ ना एक लिपनाट का DIY शेर किया है जिसमें मैंने ना यही cardboard roll यूज किया था and जो बचे वाला half जो cardboard का roll है इसको यूज करके आज पर पहुत ही प्यारा सा एक mirror DIY बनाने वाली हूँ तो हम यहाँ पर बनाने वाले हैं इसके उपर mosaic art तो इसके पहले ना मैंने नहीं देखा है किसी भी cardboard roll के उपर mosaic art तो चलो आज हम ट्राइ करते हैं and सबसे पहले हम start करेंगे finishing से इस cardboard को finishing provide करने के लिए मैं यूज कर रही हूँ masking tape and इसे में सारे sides पर लगा दूँगी अगर आपके पास masking tape नहीं है तो आपना newspaper या फिर tissue paper जो होते हैं उनका यूज कर सकते हैं बस आपको थोड़े से पानी में फेवी कॉल लगा करना इसको apply कर देना है and उसके उपर आप newspaper को भी stick कर सकते हैं पर थोड़ा सा time taking process होता इसलिए मैं यहाँ पर फटा फट से यह masking tape लगा दूँगी जब तक मैं इसे finishing कर रही हो ना तो आप फटा फट से यहाँ पर चैनल को subscribe कर ले and वीडियो को ज़रूर लाइक कर दे and पहुत ही प्यारे-प्यारे DIY आने वाले है तो make sure कि आप बेल ऐकन को भी ज़रूर ब्रस कर दे तो चलिए अब apply करते हैं धेर सारे mirrors मेरे पास यह round shape की mirror है जो मैंने कुछ kilo के भाव से लाए थे यानि कि half kg मैंने लाया था और यह बहुत पुराने है तो इसको मैंने center में लगा दिया है क्योंकि यह cardboard रोलना मतलब half circle है तो यह इसके उपर अच्छे से नहीं जाएगा तो इसके उपर में थोड़ा सा अलग pattern बनाना चाहती थी और इसके पहले ना मैंने आपके साथ mozai card share किया था और उसे बहुत ही बड़ा सा एक वास बनाया था जो कि आजकल पहुत ही trend में है और आप लोगों को वो वीडियो पहुत जादा पसंद आया था तो उपर में यहाँ पर side में लगा दूँगी वो कौन सा वीडियो है अगर आपने वो अभी तक नहीं देखा है तो please उसे जाकर जरूर देखे आप लोगों ने उसे बहुत पसंद किया था अगर आपने उसे मिस कर लिया है तो उसका लिंक में आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी अब भी हम बढ़ते हमारे इस डियावे की तरफ यहाँ पर मेरे पास जो भी shape and size के mirror है उसे बस मैं circular shape में लगाते जा रही हूँ क्योंकि मैं चाहती थी कि इसके उपर एक कुछ pattern जैसा दिखे क्योंकि इसके पहले जो मैंने आपके साथ share किया था cardboard roll के उपर mosaic card उसमें मैंने ना randomly बहुत सारी mirrors लगा दिये थे तो मैं कुछ आज हटके बनाना चाहती थी तो इसका process काफी ज्यादा simple है बस आपको fevy call या फिर fevy bond जो भी आपके पास available है उसकी मदद से mirror को आप लगाते जाए जरूरी नहीं है जो मैं mirrors use करी हूँ वही आपके पास हो आपके पास जिस भी size के shape के mirror है आप बस एक pattern को बनाते जाए और इसे लगाते जाना है और जब यह अच्छे से soup जाएंगे तब हम इसके उपर apply करने वारे है एक paste जो मोजाइक paste होता है वो भी मैं आज आपके साथ share करूँगी कि उसे कैसे बनाते है तो बहुत ही simple सा यह DIY है और इसका जो outcome है वो बहुत amazing है तो इसे बनाते बनाते मैं तो काफी जादा थक गई थी सोचा चलो अब थोड़ा सा break लेते है तो आज मैं आपके साथ share करने वाली हूँ गुड़ुची आईरवेदा का Bonsy Hair Serum और गुड़ुची आईरवेदा का Kesha Tablets तो यार इसके पहले ना मुझे बहुत ही ज़्यादा hair fall हो रहा था और इसकी वज़े से मैं बहुत ज़्यादा परेशान थी क्योंकि बहुत ज़्यादा update रहना पड़ता है वीडियो के साथ हर रोज वीडियो बनाने पड़ते है और थोड़ा बहुत stress है या फिर घर के काम है तो इन सारी चीजों में कही ना कही हमारा जो work का effect है वो हमारे hair के उपर सबसे ज़्यादा दिखता है तो ऐसे मैं मैंने मंगवाया था केशा का tablets क्योंकि जब भी intake की बात आती है यानि कि tablets वगेरा मैं हमेशा आईरवेदा पे बहुत ज़्यादा ही trust करती है गुड़ुची आईरवेदा के केशा tablets 100% natural है और यह आपको provide करता है replenishes hair follicle to control hair fall and promotes the new hair growth replenishes viral nutrients to scalp and promotes melanogenesis and prevent prematuring growing तो आप इसे ज़रूर यूज़ करें और इससे बहुत ही ज़्यादा benefit होता है क्योंकि हम अगर कोई चीज apply करने के साथ-साथ intake भी करते है तो उसका effect जो है वो पहुत ज़्यादा बढ़ जाता है यानि कि दुगना बढ़ जाता है और इसके साथ है यह बहुत ही प्यारा सा गुड़ुची आईरवेदा का bouncy hair serum जो आपको extra strength and revitalizing भी करता है hair को यह shine provide करता है protect करता है और यह antifreeze भी है यह आपको देता है fuller, healthier and densier hair तो आप इसे ज़रूर ट्राइ करें यह बहुत ही बढ़िया result देता है आप चाहे तो इसे इस तरह से हातों पर लेकर भी use कर सकते हैं या फिर इसके साथ जो यह dropper है इससे भी आप इसको यूज कर सकते है इसके अंदर बहुत सारे oils का extract है जैसे कि जोजोबा oil, moringa, avocado, argan oil, coconut oil, rosemary तो इस तरह से oil के साथ यह बना है इसलिए आप इसे 100% safe के साथ यूज कर सकते हैं और साथ ही आप इसको थोड़ी देर तक मसाज करनी है आपको scalp में लगाकर और बस हलके हाथों से मसाज करने के बाद आप इसे wash कर सकते हैं और मैं इसके साथ ना इसकी जो tablet से वो तीनों टाइम लेती हूँ यानि की सुबह, दुपेर और रात को खाने के बाद तो आपका जो effect है वो दो गुना पढ़ जाता है इस oil को लगाने के बाद आप चाहे तो 2-3 घंटे में hair wash कर सकते हैं या फिर मेरी तरह overnight छोड़ सकते हैं और इसका result आपको बहुत ही अच्छा लगेगा तो अगर आप इस product को खरीदना चाते हैं तो नीचे मैं link description box में दे दूँगी तो अगली सुबह मैंने इसे अच्छे से wash कर लिया है कोई भी normal सा shampoo आप लगा सकते हैं इस serum का formula ना काफी lightweight है और ये tablets आपको दिन में 3 बार लेनी है खाने के बाद या फिर आप इसे 2 बार भी ले सकते हैं इस product को अगर आप खरीदना चाहते हैं तो 11% आपको discount मिल जाएगा इसकी website पर अगर आप मेरा coupon code भी यूज करते हैं तो सारे details जो है मैंने description box में डाल दी है तो आप जरूर से चेक कर लिजे तो मैंने अपने life में इसे include कर लिया है और मैं आपको इसका जल्द ही review दूँगी तो आप चैनल पर बने रहें चलिए बढ़ते हमारे DIY की तरफ देखें mirrors लगाकर मैंने complete कर लिया है कितना ज्यादा सुन्दर लग रहा है अगर आपको इसके उपर mosaic paste अप्लाई नहीं करनी है तो आप इसे base में color देकर इस तरह से mirror लगाकर भी छोड़ सकते हैं तो मैं अब यहाँ पर बनाने वाली हूँ mosaic mirror art इसके लिए एक जो paste होता है वो हम फटा-फट से बना लेते हैं जिसके लिए मैंने लिया है तीन चमच वलपुटी इसके जगह पर आप चाहे तो white cement का भी use कर सकते हैं और इसके अंदर जो भी आपको color चाहिए वो आप डाल ले और फिर मैं इसके अंदर add करूंगी favicol इसे अच्छे से mix कर लेंगे और यह paste हो गया है ready अब जहाँ पर भी आप लगाना चाहते हैं इसे apply कर दे मैं इसे हातों से ही apply कर दे रही हूँ और इसे आप बहुत ही easily हातों से apply कर सकते हैं और इसके बाद इसे smooth out जरूर कर ले extra जो paste होता है उसको निकाल ले और यहाँ पर मैं दो colors को add करने वाली हूँ जो उपर के और नीचे के side में मैंने जगा चोड़ी है वहाँ पर मैं yellow color apply करने वाली हूँ और अब हम इसको थोड़ा सा smooth out कर लेंगे पानी की help से ज्यादा पानी add मत करें जिसकी वज़े से फिर बाद में cracks आ सकते हैं तो बस आप इसे थोड़ा सा पानी लगाकर sponge की मदद से पोंच ले अब मैं इसे dry करने के लिए छोड़ दूँगी अब नीचे के side में और ऊपर के side में yellow color को apply कर देंगे yellow color को हम अच्छे से apply कर देंगे और साथ ही साथ में smooth out भी कर लेंगे वरना बाद में पहुत जादा दिक्कत हो सकती है तो अब इसको hang भी करना है इसलिए हम hanging के लिए कुछ यहाँ पर arrangement करने वाले है तो जिसके लिए मैंने msil का use किया है तो दोनों component को same size में लेकर अच्छे से mix करने के बाद हम इसे hanging बनाने वाले हैं पीछे के side में hanging के लिए आप चाहे तो cotton rope, jute rope का भी यूज कर सकते हैं तो दोनों side में मैं msil को जो है इस तरह से stick कर दूँगी और यह ready हो जाएगा आप चाहे तो किसी wire का भी use कर सकते हैं और दो घंटे में यह अभी summer चल रहा है तो बहुत अच्छे से dry हो जाएगा अब यह mirror जो है इसको हम पोच लेने वाले हैं थोड़ा सा पानी का cloth या फिर आप sponge भी ले सकते हैं या फिर जो extra paste उसे आप knife की मदद से हटा सकते हैं और यह एकदम ready हो जाएगा तो चलिए देखते हैं इसका final look की यह कैसा लग रहा था और आपको कैसा लगा है यह भी मुझे comment section में जरूर बताना यह DIY अगर आप भी try करते हो तो मुझे मेरे instagram पर जरूर शेयर कर देना उसका link मैंने description box में दिया है और साथ ही मैंने facebook का भी link दिया है तो आप वहां पर भी जाकर मुझे follow कर सकते हैं तो चलिए मैं मिलती हूँ आपको next video में किसी और DIY के साथ तब तक के लिए take care and bye bye